Hello friend, welcome to our YouTube channel engineers group. Friend, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं most important general knowledge questions, ठीक है, जो कि मल्टीपल एग्जाम्स के लिए यूजफुल होने वाले हैं, ठीक है, बेनिफिशियल होने वाले हैं। जितने सारे एग्जाम्स होते हैं सभी के लिए क्वेश्चंस, ये जो आज का जो लेक्चर है, आज का जो सेशन है, वो इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। यदि हम बात कर ले यूपीएससी के रिस्पेक्ट में, तो यहाँ से जो यूपीएससी में भी आपको क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। इसके अलावा हम बात कर ले और भी जो छोटे छोटे एग्जाम्स होते हैं, जैसे स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन वाले जो एग्जाम होते हैं, चाहे वो टेक्निकल का एग्जाम हो, चाहे वो नॉन टेक्निकल वाला एग्जाम हो, ठीक है। जैसे हम बात कर लें बीपीएससी के अंदर, बीपीएससी के अंदर जो असिस्टेंट इंजीनियर का एग्जाम होता है या फिर सिविल सर्विसेज वाले एग्जाम होते हैं, उसी तरीके से जेपीएससी हो गया, यूपीपीएससी हो गया, एमपीपीएससी हो गया। इसके अलावा और भी जितने सारे हमारे कंट्री में स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन के एग्जाम होते हैं, उसमें यहाँ से क्वेश्चन जो है फ्रेम किए जाते हैं, क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके अलावा हम बात कर लें एसएससी के अंदर, एसएससी जितने सारे एग्जाम्स कंडक्ट करवाते हैं, चाहे वो एसएससी सीजीएल हो, चाहे वो SSC JE का एग्जाम्स हो, उसमें भी यहाँ से क्वेश्चंस फ्रेम किए जाते हैं, यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसके अलावा हम बात कर ले आरआरबी की, तो आरआरबी के अंदर जो भी एग्जाम्स होते हैं, टेक्निकल का हो या फिर वो नॉन टेक्निकल का हो, जैसे NTPC में भी यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, या फिर आरआरबी जेई की बात कर ले तो भी यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसके अलावा हम बात कर लें IBPS के, तो उस एग्जाम में भी यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। यहाँ से क्वेश्चन आपको एक या दो क्वेश्चन जो है डेफिनेटली आपको देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। मिनिमम, मिनिमम जो है वन टू क्वेश्चन जो है, टू क्वेश्चन यहाँ से आपको देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे, उससे ज़्यादा भी मिल सकते हैं, लेकिन यहाँ से जो है दो क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाते हैं जनरली, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि यहाँ से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ से क्वेश्चन जो है आपको स्टैटिक जीके के अंदर भी बन जाते हैं फ्रेंड। इसके अलावा जो करंट अफेयर्स होते हैं वहाँ भी इससे क्वेश्चंस बनते हैं। स्टैटिक जीके में यानी कि पूछ लेगा आपको कि यूनाइटेड नेशंस है उसका हेडक्वार्टर कहाँ है, यूनाइटेड नेशंस डे जो है कब मनाया जाता है। इसके अलावा और भी जो भी है कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है वो कहाँ पे है, उसमें कितने मेंबर हैं, वहाँ उसमें कितने जज होते हैं, या फिर जो भी हमारे पास वर्ल्ड बैंक है, वर्ल्ड बैंक में कितने मेंबर हैं, उनका हेडक्वार्टर कहाँ पे हो जाता है, ठीक है। तो इन सब चीजों से जो स्टैटिक जीके के अंदर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसके अलावा ये भी पूछ लेते हैं करंट अफेयर्स में भी यहाँ से क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। वो आपको कैसे फ्रेम किया जाएगा, वो ऐसे किया जाता है कि यूनाइटेड नेशन का जो है अभी करंट में, करंट में जो है उसके जो है चेयरपर्सन कौन है, या फिर जो है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है उसके जो अभी करंट में जो चीफ जस्टिस कौन है, इन सब चीजों से यहाँ से क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं। या फिर करंट में जो है जैसे सार्क हो गया तो ये कहाँ पे अभी करंट में जो है कहाँ पे जो है सार्क का जो समिट हुआ था वो कहाँ पे करंट में होता है, और भी बहुत सारे जैसे इस टाइप से जो भी ऑर्गेनाइजेशन है इनके बारे में यहाँ से पूछ लिए जाते हैं फ्रेंड। तो ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, जितने सारे एग्जाम्स होते हैं मल्टीपल एग्जाम के लिए ये जो है इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। इसलिए जो है आज का वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, शुरू से लास्ट तक देखिएगा, ताकि हर जितने सारे क्वेश्चन आज हम डिस्कस करने वाले हैं टॉप 50 क्वेश्चंस वो आपको जो है पता चल सके। फ्रेंड, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि एग्जाम से रिलेटेड हर अपडेट हर नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए।
तो चलिए फ्रेंड आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन ये कह रहा है फ्रेंड कि where is the secretariat of SAARC located. ठीक है, सार्क का जो सार्क का जो सेक्रेटेरिएट है वो कहाँ पे है? ठीक है, तो फ्रेंड वो है कहाँ पे? काठमांडू में। यहां से एक क्वेश्चन और बन जाते हैं, मतलब कि सार्क का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है? काठमांडू में। यहां से और भी एक दो क्वेश्चन और देखने को आपको मिल सकते हैं, वो किस टाइप से बन सकते हैं कि सार्क जो है वो कब फॉर्म हुआ था? तो सार्क जो है वो दिसंबर 1985, कब? दिसंबर 1985, ठीक है, दिसंबर 1985 में यह फॉर्म हुआ था। ठीक है, इसका जो हेडक्वार्टर है कहाँ पे? काठमांडू, जो कि नेपाल में है। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पे जो, यहाँ से जो क्वेश्चंस बन सकते हैं इसमें कितने मेंबर्स हैं, ठीक है, तो इसके जो मेंबर्स हैं वो है आपको India, Nepal, Bangladesh, Bhutan, Sri Lanka, Pakistan, Maldives and Afghanistan. ठीक है, इतने सारे मेंबर हैं सार्क के। ठीक है, जो ये सार्क का जो आ, मतलब चेयरपर्सन थे वो सबसे पहले जो इसके बारे में मतलब जो सलाह दिए थे, बताए थे, वो दिए थे बांग्लादेश के प्रेसिडेंट जो थे जिया उर रहमान। ठीक है, उन्होंने ही फर्स्ट टाइम इनको इसके बारे में बताया था। ठीक है, नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं सेकेंड क्वेश्चन कि वर्ल्ड डेवलपमेंट, वर्ल्ड डेवलपमेंट, हाँ एक और चीज फ्रेंड, पहला क्वेश्चन है सार्क। सार्क जो है इसका फुल फॉर्म हो जाता है friend South Asian Association for Regional Cooperation. ठीक है, ये फुल फॉर्म हो जाता है इसका। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं फ्रेंड जो world development report is an annual publication of, जो डेवलपमेंट रिपोर्ट जो है पब्लिश करते हैं एनुअल, ठीक है, वो कौन से ऑर्गेनाइजेशन जो है वो पब्लिश करते हैं? तो फ्रेंड वो जो पब्लिश करते हैं वो करते हैं International Bank for Reconstruction and Development, जिसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में आईबीआरडी बोलते हैं। ठीक है, यहां से कुछ और क्वेश्चंस बन सकते हैं कि इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है। फ्रेंड इसका जो हेडक्वार्टर है आईबीआरडी का वो है वाशिंगटन डीसी में। कहाँ पे है? वाशिंगटन डीसी में। ठीक है, इसको एक और नाम से जाना जाता है, वो जाना जाता है ब्रेटन वुड्स ट्विंस के नाम से। ठीक है, यदि ये क्वेश्चन भी पूछ दे तो आप लोग बता सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा हम बात कर ले अभी प्रेजेंट में इसके कितने मेंबर हैं, तो वो जो है 189 मेंबर्स है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट जो है यहां से पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात कर ले फ्रेंड, देखिए सार्क वाज फॉर्म, तो वो कब हुआ था? 1985 दिसंबर में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात कर लें, the first summit of NAM was held at, ठीक है, तो वो कहां पे हुआ था फ्रेंड? वो हुआ था बेलग्रेड में। ठीक है, कहां पे हुआ था? बेलग्रेड में, यानी कि यूगोस्लाविया। ठीक है, इसका जो फुल फॉर्म हो जाता है फ्रेंड नैम का, वो हो जाता है नॉन अलाइन्ड मूवमेंट। ठीक है, नॉन अलाइन्ड मूवमेंट। ठीक है, ये जो है 120 कंट्री, जो भी डेवलपिंग कंट्री है, it is a group of 120 developing countries. ठीक है, making it the world largest forum after the United Nation. ठीक है, ये लार्जेस्ट है यूनाइटेड नेशन के बाद। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं कि the first regular session of the General Assembly of the United Nation was held at, ठीक है, वो कहां पे हुआ था फ्रेंड? वो हुआ था आपको लंदन में। कहां पे हुआ था फ्रेंड? वो हुआ था कहां पे? लंदन में। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, six number, six number question क्या कर रहा है, the latest official language of United Nation, ठीक है, यूनाइटेड नेशन जो है उसका लेटेस्ट जो लैंग्वेज, करेंट का जो अभी लैंग्वेज जो ऐड किया गया है वो कौन सा है, फ्रेंड वो जो है एडविक है, ठीक है। और भी इसके बारे में कुछ डिटेल में डिस्कशन कर लेते हैं, और भी इससे जो क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। यहां से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि यूनाइटेड डे जो है वो कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो फ्रेंड वो किया जाता है 24 अक्टूबर को। कब किया जाता है, 24 अक्टूबर को, ठीक है, 24 अक्टूबर 1945 को, ठीक है, 24 अक्टूबर 1945 को वो ये जो है फॉर्म हुआ था, ठीक है। और ये जो यूनाइटेड नेशन डे जो है सेलिब्रेट किया जाता है 24 अक्टूबर को, ठीक है, पढ़िए 24 अक्टूबर को। इसका जो एक और चीजें पूछा जाता है आपसे अंदर कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है यूनाइटेड नेशन के अंदर, तो ये हो जाएगा फ्रेंड न्यूयॉर्क, जो कि यूएसए में, ठीक है फ्रेंड। यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक क्वेश्चन से रिलेट करके आपको तीन चार क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। जैसे आप देख लीजिए यूनाइटेड नेशन डे कब है, ट्वेंटी अक्टूबर को मनाया जाता है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो इसका हेडक्वार्टर जो है न्यूयॉर्क में है, जो कि यूएसए के अंदर आता है, ठीक है। इसमें ऑफिशियल लैंग्वेज कितने हैं ये भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। तो सिक्स ऑफिशियल लैंग्वेज है, ठीक है, वो कौन कौन सा है आपको मैं बता देता हूं। चाइनीज है, इंग्लिश है, फ्रेंच है, रशियन है, स्पेनिश है, और जो अभी लेटेस्ट में ऐड किया गया है वो कौन सा है, वो है एडविक है, ठीक है फ्रेंड, कौन सा है, एडविक है। तो ये सारी चीजें यहां से आपसे पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट फ्रेंड हम बात कर लेते हैं the number of जज in the international court of justice, ठीक है, जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है उसमें नंबर ऑफ जज जो है वो कितने होते हैं, तो फ्रेंड नंबर ऑफ जज जो होते हैं इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में वो होते हैं फिफ्टीन। कितने होते हैं, फिफ्टीन। इसमें भी आपसे कुछ क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है। यहां से क्वेश्चन ये बन सकते हैं कि जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहां पे है, तो इसका जो हेडक्वार्टर है फ्रेंड वो है द हेग, जो कि कहां पे है, कैपिटल है कहां, कहां का, नीदरलैंड्स का, यहां जो हेडक्वार्टर है नीदरलैंड्स, ठीक है। इसमें कितने जज होते हैं फ्रेंड, वो होते हैं फिफ्टीन जज होते हैं, जो कि अलग अलग कंट्रीज होते हैं, एक ही कंट्री के सारे जज नहीं होते हैं। यहाँ पे जितने सारे जज होते हैं वो अलग अलग कंट्री के होते हैं, ठीक है। इसी में से जो पंद्रह जज होते हैं यहाँ पे, इसी में से जो है वो होते हैं, कोई जो होते हैं इसके जो होते हैं प्रेसिडेंट हो जाते हैं और कोई वाइस प्रेसिडेंट हो जाते हैं। वो कितने साल के लिए होते हैं, वो थ्री इयर्स के लिए होते हैं। इन्हीं में से जो होते हैं कोई प्रेसिडेंट बनते हैं और कोई जो होते हैं वाइस प्रेसिडेंट बनते हैं, जिनका जो टर्म होता है वो थ्री इयर्स का होता है, ठीक है। इसके अलावा हम बात कर लें यहाँ से जो क्वेश्चन बन सकते हैं वो ये बन सकते हैं कि जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है इसमें जो है ऑफिशियल लैंग्वेज इसका कौन सा है। फ्रेंड मैं बता दूं कि जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है इसमें दो लैंग्वेज जो है इसका ऑफिशियल है, वो कौन कौन सा है, वो है फ्रेंड इंग्लिश और फ्रेंच। वो कौन सा है, इंग्लिश और फ्रेंच, ये आपको याद रखना है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर आठ कि the first month of Indian national calendar, ठीक है, जो फर्स्ट मंथ है इंडियन नेशनल कैलेंडर का वो कौन सा हो जाता है फ्रेंड, वो हो जाता है चैत्र, ठीक है। चैत्र जो है इंडियन नेशनल कैलेंडर में वो कौन सा है, फर्स्ट मंथ कहलाता है, ठीक है। जो हमारा इंडियन नेशनल जो कैलेंडर है, नेशनल कैलेंडर जो है किस पे बेस्ड होता है फ्रेंड, वो होता है साका ईरा, ठीक है, यानी कि 78 एडी, ठीक है, इस पे है, ठीक है। इसमें जो चैत्र जो होता है फर्स्ट मंथ होता है, और फागुन जो होता है फ्रेंड लास्ट मंथ होता है। यही यदि क्वेश्चन आपसे पूछ दे कि जो हमारा जो नेशनल कैलेंडर यूज होता है इंडिया में उसका जो लास्ट मंथ होता है वो कौन सा होता है, तो फ्रेंड वो होता है फागुन। कौन सा होता है, फागुन होता है। इसको यहां से एक और क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, कि ये कब एडॉप्ट किया गया है फ्रेंड, तो ये एडॉप्ट किया गया बाईस मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को। कब एडॉप्ट किया गया फ्रेंड, बाईस मार्च उन्नीस को। तो यहां से ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और बन सकते हैं। यहाँ पे फ्रेंड हम डिस्कस करने वाले हैं 50 क्वेश्चन, लेकिन इससे रिलेट करके आप जो है 150 या 200 क्वेश्चन जो है यहां से आप जो है बना सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात कर ले, question number 9। Question number 9 ये कह रहा है friend, how many spokes are there in the Dharma Chakra of the national flag. हमारे इंडिया में जो धर्म चक्र का वो जो नेशनल फ्लैग है उसमें कितने स्पोक्स होते हैं, ठीक है। उसमें जो होते हैं फ्रेंड 24 स्पोक्स होते हैं, ठीक है। इससे रिलेटेड और भी बहुत सारी इंफॉर्मेशन मैं आपको बता दूं। जो हमारा नेशनल फ्लैग ऑफ इंडिया होता है वो क्या होता है, हॉरिजॉन्टल होता है, ट्राई कलर का होता है, और जो होता है डीप सेफ्रन यानी कि केसरिया जो होता है वो टॉप में होता है, व्हाइट कलर जो होता है मिडिल में होता है, और डार्क ग्रीन जो होता है वो बॉटम में होता है। फ्रेंड क्या होता है, जो ये जो होता है हॉरिजॉन्टल, जो हॉरिजॉन्टल होता है, ट्राई कलर होता है यानी कि तीन कलर इसमें होते हैं, डीप सेफ्रन यानी कि केसरिया जो होता है कहां पे होता है, टॉप में होता है, व्हाइट जो होता है, व्हाइट कलर जो होता है मिडिल में होता है, और डार्क ग्रीन जो होता है फ्रेंड वो कहां पे होता है, बॉटम में होता है, ठीक है। और ये तीनों कलर जो होता है वो इक्वल प्रोपोर्शन में होता है। ऐसा नहीं होता है कि आपका केसरिया ज्यादा है या व्हाइट ज्यादा है या फिर, अ, जो आपका ग्रीन है, जो डार्क ग्रीन है वो ज्यादा है, ऐसा नहीं होता है। सबका जो प्रोपोर्शन होता है वो इक्वल होता है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं ratio of width of flag to its length का, तो वो होता है टू इज टू थ्री, ठीक है। रेशियो जो होता है विड्थ और जो लेंथ होता है उसका जो रेशियो होता है फ्रेंड वो होता है टू इज टू थ्री, ठीक है। ये जो इससे और क्वेश्चन फ्रेंड बन सकते हैं, क्या बन सकते हैं, it was adopted by constitution assembly of India on July 22 1947। ये जो है इंडियन, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ये जो एडॉप्ट किया गया था, कब किया गया था फ्रेंड, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कि नेशनल फ्लैग जो है कब एडॉप्ट किया गया था, तो फ्रेंड वो एडॉप्ट किया गया था आपको 22 जुलाई, 22 जुलाई 1947 को। कब एडॉप्ट किया गया था फ्रेंड, 22 जुलाई 1947 को, ठीक है। ये आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ठीक है। इट हैज 24 स्पोक्स, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट जो है डिक्लेयर किया था कि ये जो फ्लैग जो है, मतलब जो फ्लैग होस्ट है वो जो है हमारा क्या है, फंडामेंटल राइट है। वो कौन से आर्टिकल के अंदर आते हैं, वो है आर्टिकल नंबर 19, ठीक है। आर्टिकल नंबर 19 जो है वो कहता है कि फंडामेंटल जो है राइट है सभी का फ्लैग होस्ट करना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां से और बन जाते हैं फ्रेंड कि जो है फ्लैग जो है डिजाइन किसने किया था, ठीक है। जो फ्लैग है, फ्लैग है वो डिजाइन किए थे पिंगाली वेंकैया। कौन डिजाइन किए थे फ्रेंड, पिंगाली वेंकैया। यहां से देखिए आप कितने सारे क्वेश्चंस बन रहे हैं, ठीक है। कौन डिजाइन किए थे फ्रेंड, पिंगाली वेंकैया, ठीक है, फर्स्ट टाइम, ठीक है। उसके अलावे फर्स्ट टाइम जो है होस्ट किए थे फ्लैग को वो कौन किए थे फ्रेंड, यहाँ ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि फर्स्ट टाइम जो है कौन होस्ट किए थे, तो वो किए थे फ्रेंड सच्चिदानंद प्रसाद बोस। सच्चिदानंद प्रसाद बोस जो है फर्स्ट टाइम होस्ट किए थे, और कब किए थे, 1906 ईस्वी में, ठीक है। कब किए थे, 1906 ईस्वी में, ठीक है। और जो the first flag committee was headed, जो थे हेड थे फर्स्ट फ्लैग कमेटी के, वो कौन थे फ्रेंड, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। यहां से देखिए कितने मल्टीपल क्वेश्चंस यहां से बन रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको याद रखने हैं, ठीक है, जो हमने यहां पे डिस्कशन किया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है क्वेश्चन नंबर 10 कि the national anthem of India was first sung in, ठीक है, जो नेशनल एंथम था वो कब, ठीक है, तो वो था फ्रेंड 1911 में पहली बार, ठीक है, कब, 1911 में, ठीक है। अब इससे फ्रेंड और कोई कुछ क्वेश्चन जो बन सकते हैं कि जो है इसको कंपोज जो है कौन किए थे, ठीक है। तो फ्रेंड जो नेशनल एंथम है हमारे कंट्री का वो है जन गण मन। कौन सा है? Jana Gana Mana is the national anthem of India which was composed by Rabindranath Tagore originally in Bengali. ये जो था ओरिजिनली, ओरिजिनल जो था ये बंगाली में था, ठीक है। इसके अलावा यहाँ से क्वेश्चन ये बन सकते हैं कि ये जो है एडॉप्ट कब किया गया फ्रेंड, तो ये एडॉप्ट जो किया गया है it was adopted by constitution assembly on January 24 1950 in its Hindi version, ठीक है। हिंदी वर्जन में इसको एडॉप्ट किया गया था, वो कब किया गया था फ्रेंड? 24 जनवरी 1950 को, ठीक है। इसके अलावा कुछ और क्वेश्चन बन सकते हैं कि इसको जो है ट्रांसलेट किया गया था, ठीक है, जो हमारा नेशनल एंथम है, ठीक है, the song was translated in English in 1919, ठीक है, उन्नीस सौ जो है उन्नीस में इसको जो है ट्रांसलेट किया गया था इंग्लिश के अंदर, जिसका टाइटल दिया गया था, क्या दिया गया था, द, इसका जो टाइटल था मॉर्निंग सॉन्ग ऑफ इंडिया। क्या था friend? Morning song of India. और ये जो था it was first sung at the Calcutta session of Congress on December 27 1911, ठीक है। ये जो कलकत्ता सेशन है पहली बार जो है दिसंबर उन्नीस सौ, दिसंबर 27 1911 में, ठीक है फ्रेंड। इससे और क्वेश्चन बन सकते हैं कि playing time of full version of national anthem is 52 second while it is 20 second for first and जो होता है नेक्स्ट जो है स्टेंजा है वो जो है वो जो है कितना 32 सेकंड का, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो लास्ट वाला जो है 32 सेकंड का, ठीक है। ये यहां से क्वेश्चंस बन सकते हैं। नेक्स्ट हम बात कर लें फ्रेंड क्वेश्चन नंबर 11 कि the nearest planet to the sun is, कौन सा है? वो है मरकरी। कौन सा है friend? Mercury. Next question number 12, the biggest planet in the solar system is, कौन सा है? सबसे बड़ा जो सोलर सिस्टम में जो प्लैनेट है वो कौन सा है फ्रेंड? जुपिटर है। कौन सा है? जुपिटर है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं friend the brightest planet is, ठीक है, ब्राइटेस्ट प्लैनेट जो है सोलर सिस्टम में वो कौन सा है फ्रेंड? वेनस है। कौन सा है? वेनस, ठीक है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं India's first heavy water plant was setup in 1962 at, ठीक है, वो कहां पे सेटअप किया गया था? वो सेटअप किया गया था बड़ोदरा में। कहां पे फ्रेंड? बड़ोदरा में, ठीक है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं India first satellite Aryabhata was launched. India के जो फर्स्ट सैटेलाइट है आर्यभट्ट वो कब लॉन्च किया गया था? वो किया गया था 1975 में। कब लॉन्च किया गया था फ्रेंड? 1975 में। नेक्स्ट जो nomadic elephant is the exercise between, ठीक है, एक एक्सरसाइज हुआ था जिसका नाम था नोमैडिक, ठीक है, वो किस किस कंट्री के बीच में हुआ था, ठीक है, तो फ्रेंड वो हुआ था इंडिया और मंगोलिया के बीच में, ठीक है, इंडिया और मंगोलिया, यहां से आप नाम से भी पता कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात कर लें कि start is a territory between among, ठीक है, ये जो है किस दोनों के बीच में है, तो वो है फ्रेंड यूएसए एंड रशिया। किसके बीच में है? यूएसए और रशिया। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं व्हाट इज कावेरी, ठीक है, व्हाट इज कावेरी, तो कावेरी क्या है? तो फ्रेंड कावेरी जो है वो क्या है? क्रायोजेनिक इंजन है। क्या है? क्रायोजेनिक इंजन है।
नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं फ्रेंड व्हाट इज निशांत। तो निशांत जो है फ्रेंड वो क्या है, यूएवी, ठीक है। यहाँ पे इसका फुल फॉर्म बोलूँ तो ये हो जाता है अनमैन्ड एरियल व्हीकल, जिसको हम लोग जो है ड्रोन के नाम से भी जानते हैं। क्या जानते हैं फ्रेंड, ड्रोन के नाम से भी जानते हैं, अभी बहुत ज्यादा पॉपुलर हो रहा है ये, ठीक है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या रहा है, क्या कह रहा है, defence service staff college is located at, ठीक है। डिफेंस कॉलेज जो है, डिफेंस सर्विस स्टाफ कॉलेज है वो कहाँ पे है इंडिया में, तो फ्रेंड वो है वेलिंगटन। कहाँ पे है, वेलिंगटन में है, ठीक है। Next question number twenty one, question number twenty one friend ये कह रहा है कि Indian navy nuclear power plant submarine is, ठीक है, जो हमारे नेवी का जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है वो कौन सा है, वो है फ्रेंड आईएनएस चक्रा। कौन सा है फ्रेंड, आईएनएस चक्रा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पिनाका इज, ठीक है, मतलब पिनाका जो है क्या है, हाँ, क्या है वो, ठीक है। तो पिनाका जो है friend multi barrel rocket launcher system है। क्या है, multi barrel rocket launcher system है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, the first Asian Games were held at, ठीक है, जो पहला एशियन गेम्स था फ्रेंड वो कहाँ पे हुआ था, ठीक है, तो वो हुआ था न्यू दिल्ली में। कहाँ पे हुआ था फ्रेंड, न्यू दिल्ली में हुआ था। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कि which Indian cricket, cricket player made first test century in test cricket, ठीक है, वो कौन सा इंडियन क्रिकेटर है जो टेस्ट क्रिकेट में जो है पहली बार सेंचुरी लगाया था इंडिया की तरफ से, ठीक है, तो वो है फ्रेंड, वो है लाला अमरनाथ। कौन से है फ्रेंड, लाला अमरनाथ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछ रहा है the number of player on each side in the case of rugby football. Friend जो रग्बी फुटबॉल होता है उसमें जो है पर साइड, मतलब प्रत्येक साइड में जो होते हैं कितने प्लेयर होते हैं, वो होते हैं फिफ्टीन, पंद्रह प्लेयर होते हैं, यानी कि पंद्रह प्लेयर एक टीम में और पंद्रह प्लेयर जो होते हैं दूसरे वाले टीम में, यानी कि टोटल जो ग्राउंड में जो प्लेयर होते हैं वो फ्रेंड वो होते हैं थर्टी। यदि जो हम फुटबॉल की बात कर ले तो उसमें जो होते हैं टोटल नंबर ऑफ प्लेयर होते हैं इलेवन होते हैं, ठीक है। लेकिन रग्बी फुटबॉल की जब बात की जाए तो वहां पे जो total number of player, total नहीं मतलब वन साइड में जो प्लेयर होते हैं वो होते हैं इलेवन, और टोटल नंबर ऑफ प्लेयर जो होते हैं पूरे ग्राउंड में वो होते हैं थर्टी, यानी कि तीस, ठीक है। और जो फुटबॉल की बात करें तो वहाँ टोटल नंबर ऑफ प्लेयर जो होते हैं ग्राउंड में वो होते हैं ट्वेंटी टू और वन साइड में जो होते हैं वो होते हैं इलेवन, ठीक है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं friend, which one of the following game is the Hopman Cup associated, ठीक है। एक जो मतलब टूर्नामेंट होता है फ्रेंड, आप लोग सुने होंगे होपमैन कप, ठीक है, तो कौन सा खेल है जिससे वो एसोसिएटेड है, वो जो कप है होपमैन कप किस गेम के लिए होता है, कौन से खेल के लिए होता है, तो वो फ्रेंड होता है लॉन टेनिस। लॉन टेनिस जो होता है उसके लिए होपमैन कप जो है वो किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ट्वेंटी सेवन, ठीक है, कि Mohini Nattyam is a folk dance of, Mohini Nattyam जो है वो कहाँ का फोक डांस है, ठीक है, तो फ्रेंड वो है कहाँ का, केरला का। कहाँ का है, केरला का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है who was the first Indian lady actress to receive the Padmashri award, ठीक है, इंडियन सिनेमा में, ठीक है, वो कौन सी लेडी, पहली लेडी है जिनको जो है पद्मश्री अवार्ड से नवाजा गया था, तो फ्रेंड वो है नरगिस दत्त, ठीक है। नरगिस दत्त जो थी उनको जो है इंडिया की तरफ से जो है जो भी इंडियन लेडी है, एक्ट्रेस है, उनमें फर्स्ट जो है पद्मश्री अवार्ड जो है नरगिस दत्त को दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29 कि which of the following Indian state has the largest number of ST population, ठीक है, शेड्यूल्ड पॉपुलेशन, ठीक है, एसटी कास्ट जो है आप लोग सुने होंगे, ठीक है, उसका पॉपुलेशन जो हमारे इंडिया में किस स्टेट में सबसे ज्यादा है, ठीक है, सबसे ज्यादा उसकी जनसंख्या जो किस स्टेट में है, तो वो है फ्रेंड एमपी में। एमपी में जो है इसकी जनसंख्या जो बहुत ही ज्यादा है, ठीक है। Next question number next question number next ये कह रहा है friend riyal is the currency of, ठीक है, रियाल जो है किस कंट्री का करेंसी है, ठीक है, तो वो है फ्रेंड ईरान, ठीक है। इसके बारे में हम लोग एक जो है एक लेक्चर जो है हम लोग लेके आएंगे कि आ, कौन सी कंट्री का जो है कौन सा करेंसी है, उसके बारे में हम लोग एक लेक्चर लेके आने वाले हैं, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि the first recipient of the Jnanpith award was, ठीक है, पहले कौन से व्यक्ति थे जिनको जो है ज्ञानपीठ अवार्ड से नवाजा गया था, ठीक है, तो वो पहले व्यक्ति है जी शंकर कुरूप। कौन से फ्रेंड? जी शंकर कुरूप, वो पहले व्यक्ति हैं जिनको जो है ये अवार्ड से नवाजा गया था, ज्ञानपीठ अवार्ड से नवाजा गया था, ठीक है। Question number next question number next ये कह रहा है फ्रेंड कि the first recipient of the Dada Saheb Phalke award was, ठीक है, वो पहले कौन से व्यक्ति हैं जिनको दादा साहब फाल्के अवार्ड से नवाजा गया था, ठीक है, तो वो पहले जो है वो देविका रानी थी, ठीक है, वो देविका रानी थी जिनको जो है इस अवार्ड से, दादा साहब फाल्के अवार्ड से नवाजा गया था। अब फ्रेंड एक बात कर लें कि दादा साहब फाल्के अवार्ड किसको दिया जाता है, तो ये फ्रेंड ये जो है फिल्म इंडस्ट्रीज के लिए अवार्ड दिया जाता है, लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड है, ठीक है, जो जो है जिनका कंट्रीब्यूशन जो होता है बहुत ही अच्छा होता है फिल्म इंडस्ट्रीज में, उनको ये अवार्ड दिया जाता है, ठीक है, दादा साहब फाल्के अवार्ड, ठीक है। इसके बाद हम बात कर लें कि अभी करंट में जो है जो छियासठवें नंबर का था 2018 में दिया गया था, वो किनको दिया गया था दादा साहब फाल्के अवार्ड, तो फ्रेंड वो जो दिया गया था वो दिया गया था अमिताभ बच्चन साहब को। अमिताभ बच्चन साहब को जो है 2018 में दिया गया था, वो और कौन से नंबर का था, छियासठवें नंबर का था। इससे पहले पैंसठ लोगों को मिल चुका है। यदि और बैक में हम चले जाए कि पैंसठवें नंबर का किनको मिला था, जो कि 2017 में मिला था, वो मिला था फ्रेंड विनोद खन्ना साहब को। किनको मिला था? विनोद खन्ना साहब को। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं फ्रेंड कि the first recipient of Bharat Ratna was, जो हमारे कंट्री में सबसे पहले हम बात कर लेते हैं भारत हमारे इंडिया में जो भारत रत्न अवार्ड जो है वो हाईएस्ट अवार्ड है, ठीक है, सबसे बड़ी अवार्ड जो हमारे कंट्री में है वो कौन से भारत रत्न अवार्ड है अवार्ड है वो फर्स्ट टाइम किनको मिला था, तो फ्रेंड फर्स्ट टाइम जो मिला था वो तीन लोगों को मिला था। किनको किनको मिला था? सी वी रमन साहब को मिला था, ठीक है, जो उनको रमन इफेक्ट वगैरह आप जानते होंगे। उनके अलावा जो मिला था सी राजगोपालचारी को मिला था और एस राधा कृष्णन, ठीक है, एस राधा कृष्णन, ठीक है, इन सबको जो है ये भारत रत्न से नवाजा गया था पहली बार, ठीक है। किनको किनको फ्रेंड? सीवी रमन, इनमें से कोई भी ऑप्शन हो तो वो करेक्ट हो जाएगा, या तो सीवी रमन साहब का हो या फिर सी राजगोपालचारी का हो या फिर एस राधा कृष्णन का हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है question number thirty four, in India in India book royalty is given up to, हमारे इंडिया में जो कोई भी जो राइटर होते हैं बुक लिखते हैं तो उनका रॉयल्टी जो होता है उनको कब तक मिलता है, ठीक है। यदि कोई राइटर है बुक लिखते हैं तो उनको जो रॉयल्टी होता है वो कब तक मिलता है, तो फ्रेंड वो मिलता है लाइफ प्लस सिक्सटीन ईयर, मतलब सिक्सटी ईयर, यानी कि उनका जो पूरा लाइफ होता है वो तो मिलता ही मिलता है, उसके अलावे जब उनका डेथ हो जाता है उसके बाद भी साठ साल तक मिलता रहता है, ठीक है, जो भी उससे इनकम होता है बुक से जो भी इनकम होता है, ठीक है, वो मिलता रहता है।
नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं friend, which of the following is the busiest airport of India. ठीक है, सबसे ज्यादा बिजी एयरपोर्ट जो है इंडिया में फ्रेंड वो कौन सा है? तो फ्रेंड वो है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि दिल्ली में है। कहाँ पे है? दिल्ली में है, इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि दिल्ली में। और वो फ्रेंड जो लैंड एरिया है वो भी सबसे बड़ा है, वो इसका जो लैंड एरिया है लगभग जो है पचपन सौ स्क्वायर पचपन सौ जो है एकड़ में है। कितना में है फ्रेंड? पचपन सौ एकड़ में अभी तक, ठीक है। इससे बड़ा एक और जो है जो नोएडा में बन रहा है, ठीक है, वो बड़ा है, यानी कि अप्रॉक्स जो सात सौ या आठ सौ स्क्वायर किलोमीटर का वो बन रहा है, ठीक है। आ, मतलब एग्जैक्टली मुझे वो डेटा याद नहीं है, लेकिन अभी करंट में जो है वो सबसे बड़ी भी है कौन सा? इंदिरा गांधी, ठीक है। और जो आपका जो ये सबसे बिजी एयरपोर्ट है इंडिया में वो भी है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट दिल्ली, ठीक है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 36। 36 ये कह रहा है the name Xerox was basically the name of, ये जो मतलब X E R O X है आप देख रहे हैं, ये जो है ये क्या है, ये मतलब जो नेम है वो किसका नेम है बेसिकली? तो फ्रेंड ये जो है एक कंपनी का नाम है। क्या है? एक कंपनी का नाम है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 37, 37 फ्रेंड ये कह रहा है in paddy crop field the mainly found in the gas, ये जो क्रॉप होता है, ठीक है, वहां पे मेनली कौन सा गैस जो है आपको देखने को मिलेंगे, वो जो होता है कौन सा होता है फ्रेंड? मीथेन होता है। कौन सा होता है? मीथेन होता है। Question number next, question number 38 ये कह रहा है फ्रेंड कि world literacy day is celebrated on, ठीक है, वो जो फ्रेंड है वर्ल्ड लिटरेसी डे जो होता है कब सेलिब्रेट किया जाता है वर्ल्ड में, वो 8 सितंबर को। कब सेलिब्रेट किया जाता है फ्रेंड? 8 सितंबर को। जबकि हमको याद रखना है कि जो हमारे इंडिया में जो है, ठीक है, हमारे इंडिया में जो है वो कब सेलिब्रेट किया जाता है, वो 5 सितंबर को, जो हमारे पास शिक्षक दिवस जो है वो 5 सितंबर को, 5 सितंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है कि which one of the following design the parliament of India. तो फ्रेंड वो जो डिजाइन किए थे वो किए थे हेवर्ट बेकर। कौन किए थे? Herbert Baker. नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर ले, क्वेश्चन नंबर 40। क्वेश्चन नंबर 40 ये कह रहा है कि the oldest church in India is located in the state of, ठीक है, जो हमारे इंडिया में सबसे ओल्डेस्ट चर्च है वो कौन से स्टेट में है? तो फ्रेंड वो है कहाँ पे? केरला में। कहाँ पे है? केरला में। नेक्स्ट क्वेश्चन ये फ्रेंड पूछ रहा है कि Gol Gumbaz the largest dome in India is located in the state of, जो गोल गुंबज है, ठीक है, जो इंडिया में सबसे लार्जेस्ट डोम है वो कौन सी स्टेट में है, ठीक है, इंडिया में, वो है कर्नाटका। यहां से क्वेश्चन एक और पूछा जा सकता है कि फ्रेंड कि लार्जेस्ट डोम जो है वो जो है कौन सा है, उसका नेम क्या है, तो वो हो जाएगा गोल गुंबज, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पेनिसिलिन वाज डिस्कवर्ड बाय, वो इसका जो खोज है पेनिसिलिन का वो किसने किया था, तो वो है सर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। कौन किए थे? Sir Alexander Fleming. Question number 43, 43 क्या कह रहा है, the biggest city of the world in area, ठीक है, बिगेस्ट सिटी जो है वो कौन सा है पूरे वर्ल्ड में in terms of area, land area के टर्म्स में सबसे बड़ी सिटी कौन सी है, वो है माउंट ईसा। कौन से फ्रेंड? माउंट ईसा, ठीक है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं question number 44, which of the following island is renamed as क्लालीलट नुनाट, तो ये कौन सा है फ्रेंड? वो है ग्रीनलैंड। कौन सा है फ्रेंड? ग्रीनलैंड, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं 45 कि बीबी का मकबरा इज लोकेटेड इन एट, ठीक है फ्रेंड, बीबी का मकबरा जो है कहाँ पे है हमारे इंडिया में? तो फ्रेंड वो है औरंगाबाद। कहाँ पे है? औरंगाबाद में, ठीक है। ये बिहार वाली औरंगाबाद नहीं है, ठीक है, ये महाराष्ट्र वाली औरंगाबाद है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं फ्रेंड कि New York is located on the bank of river, ठीक है। न्यूयॉर्क सिटी जो है वो किस नदी के किनारे बसी हुई है, किस नदी के किनारे जो है ये बसी हुई थी? ये है फ्रेंड हुडसन। कौन सी नदी है? हुडसन, ठीक है। Question number next, question number next ये कह रहा है 47, ये कह रहा है कि Meso Mesopotamia is the world name of, ठीक है, ये जो मेसोपोटामिया जो था किसका पुराना नेम है फ्रेंड? तो ये है इराक। जो इराक है इसका पुराना नाम जो है मेसोपोटामिया हुआ करता था। Question number next, which of the following is known as the playground of Europe, ठीक है, किसको जो है यूरोप का जो है खेल का मैदान या प्लेग्राउंड कहा जाता है, ठीक है। तो फ्रेंड वो कहा जाता है कौन सी कंट्री को? वो कहा जाता है स्विट्जरलैंड को। किसको कहा जाता है फ्रेंड? स्विट्जरलैंड को। Question number 49, question number 49 ये कह रहा है फ्रेंड कि which autobiography of the book my music my life, ठीक है, ये जो बायोग्राफी थी वो my my music my life वो किनका था, ठीक है, तो वो था पंडित रविशंकर। किनका था? Pandit Ravishankar. Question number next, question number 50, question number 50 ये कह रहा है फ्रेंड कि where is the national remote sensing centre located. हमारे इंडिया में जो है नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर जो है कहाँ पे लोकेटेड है, कहाँ पे, कौन सी शहर में है? तो फ्रेंड वो है कहाँ पे? हैदराबाद में। कहाँ पे है फ्रेंड? हैदराबाद में। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्या कह रहा है 51, क्वेश्चन नंबर 51 आप देख रहे हैं ये कह रहा है India's most modern and well plan city Chandigarh was designed by, ठीक है, जो हमारा कंट्री में जो सबसे सुंदर सिटी है जो जिसको मतलब डिजाइन किया गया है वो जो है कौन डिजाइन किया है? जो हमारे कंट्री में जो है वेल प्लान सिटी है चंडीगढ़, उनका जो डिजाइन किया वो कौन से किए हैं? ली कॉर्ब्यूसर, ठीक है, ली कॉर्ब्यूसर जी जो है ये मतलब इंग्लैंड के थे, इन्होंने इसका जो है डिजाइन किए हुए। Question number 52, the head office of the World Health Organization is located at. Friend यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डब्ल्यू एच ओ जो है, डब्ल्यू एच ओ का जो हेड क्वार्टर है वो कहाँ पे है फ्रेंड? वो है जिनेवा में। कहाँ पे है फ्रेंड? जिनेवा में, ठीक है। Question number 53, question number 53 friend ये कह रहा है कि which of the following is not the official language of the United Nation. ये जितने सारे कंट्री का नाम दिया उसमें से कौन सा लैंग्वेज है जो ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं है, ठीक है, किसका? यूनाइटेड नेशन का, ठीक है। तो फ्रेंड वो है जर्मन, जर्मन जो है ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं है, ठीक है। तो फ्रेंड आज के वीडियो में बस इतना ही। यदि आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर वो इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। फ्रेंड ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का जो सीरीज था वो पार्ट वन था, हम लोग पार्ट टू में जो है नेक्स्ट फिफ्टी क्वेश्चन का जो है हम लोग डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, थैंक यू सो मच.